Uttar Pradesh में निकाय चुनाव के अंतिम चरण में आज 233 स्थानीय निकायों के लिए 26 जिलों में वोट डाले जा रहे हैं। अंतिम चरण के इस चुनाव में कुल चौरानवे लाख वोटर अपने मताधिकार का प्रयोग करेंगे, जबकि 4,532 पदों के लिए कुल 28,135 उम्मीदवार किस्मत आजमा रहे हैं। तीसरे और अंतिम चरण में कुल पाँच नगर निगम, छिहत्तर नगर पालिका और एक सौ बयानवे नगर पंचायतों में चुनाव हो रहे हैं। राज्य निर्वाचन आयोग की तरफ से मतदान के लिए तीन हजार पाँच सौ निन्यानवे मतदान केंद्र बनाए गए हैं, जहां सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। निकाय चुनाव के पहले चरण का मतदान 22 नवंबर को हुआ था, जबकि दूसरे चरण का 26 नवंबर को हुआ था। वोटों की गिनती 1 दिसंबर को होगी।